दोस्तों, इस दुनिया में हर कोई बिना मेहनत किए अमीर बनने की इच्छा रखता है, परंतु ऐसा मुमकिन नहीं है। वो कहते हैं ना, जब तक कर्म नहीं करोगे तब तक उसका फल कैसे मिलेगा। वैसे कई बार इंसान अधिक मेहनत भी करता है, परंतु उसको उसका फल नहीं मिल पाता है। जिसकी वो चाहत रखता है वो कभी पा नहीं पाता है। ऐसे में लाल मिर्च के वह उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को अगर आप ठीक तरीके से पूजा, साधना, क्रिया करते हुए करते हैं, निश्चित रूप से आपकी जो भी मनोकामना होगी वो अवश्य ही पूरी होगी। नौकरी में प्रमोशन मिलने के लिए आप बहुत परेशान हो चुके थे। बिजनेस में लगातार अगर आपको नुकसान हो रहा था, पैसे की बचत हो नहीं पा रही थी, संतान प्राप्ति के लिए आप टूट चुके थे, तो दोस्तों लाल मिर्च का वह उपाय कर लीजिए जो हमारे वास्तुशास्त्र और तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है। अगर आपके जीवन में बहुत सारी परेशानियां हैं, बहुत सारा तनाव है, बहुत कष्ट से आप टूट चुके थे, तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक, अंत तक देख लीजिए। आपका कोई भी कष्ट हो, आपकी कोई भी परेशानी हो, लाल मिर्च के उपाय से वह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। मान लीजिए आपके जीवन में पहले धन आ रहा था, फिर धन आते आते बंद हो गया। धन से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याएं हैं आपके जीवन काल में, जिसके लिए आप बहुत परेशान हो चुके हैं। तो दोस्तों लाल मिर्च के उपाय से धन संबंधित हर परेशानी आपकी खत्म हो जाएगी। चाहे धन आ रहा हो, आते आते बंद हो गया हो, वह वापस से शुरू हो जाएगा। कर्ज के मायाजाल से आपको मुक्ति मिल जाएगी। बस दोस्तों लाल मिर्च का उपाय आपको ठीक तरीके से ठीक दिन पर करना होगा। कई लोग हमारे आश्रम पर आते हैं दोस्तों और यही कहते हैं कि गुरुजी कुछ ऐसा बताइए कि हमारे जीवन का हर कष्ट खत्म हो जाए। तो हम हर किसी से यही बात कहते हैं कि चाहे आपका अच्छा दिन हो चाहे बुरा दिन हो, कभी भी भगवान भोलेनाथ जी को याद करना मत भूलिएगा, क्योंकि भगवान भोलेनाथ जी की कृपा अगर किसी भी व्यक्ति को मिल जाए तो उसका काल भी कुछ नहीं बिगाड़ पाता है। तो इसलिए दोस्तों अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव नहीं लिखा है, पहले जाकर के लिख दीजिए। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, वह एक ऐसा उपाय है जिससे मान के चलिए आपको कर्जों से मुक्ति मिल जाएगी। अब मान लीजिए आपने कर्ज लिया था अपने व्यापार को चालू करने के लिए, आपने कर्ज लिया था आ, अपने मकान को बनवाने के लिए, अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, या किसी भी चीज़ के लिए आपने कर्ज लिया था, तो दोस्तों लाल मिर्च के उपाय से आपको इस कर्ज के माजाल से हमेशा के लिए छुट्टी मिल जाएगी। लेकिन आपको ये समझना होगा कि यह जो उपाय आप करने जा रहे हैं, यह उपाय सही दिन पर और सही तरीके से आपको करना होगा। अगर इस उपाय को आपने शुरू कर दिया और बीच में तोड़ दिया तो दोस्तों इसका दुष्प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। जैसा हम आपको शुरुआत में ही बता चुके हैं कि पूजा करने के कुछ नियम होते हैं। यह उपाय आपको लगातार पाँच रविवार करना है। अच्छा, रविवार का जो दिन होता है वो सूर्य देव जी का नियम दिन होता है, और सूर्य देव जी जो हैं ये यमराज जी के और शनि देव जी के पिताजी हैं। अगर आप सूर्य देव जी को प्रसन्न कर देते हैं तो ऑटोमेटिक शनि देव महाराज जी भी आपसे प्रसन्न हो जाएंगे और सूर्य देव जी के आशीर्वाद के साथ आपको शनि महाराज जी का भी आशीर्वाद मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, देखिए पहले रविवार से आपको स्टार्टिंग ये करनी है कि अगर आप सूर्य देव जी को जल अर्पित करते हैं तो बहुत शुभ बात है, जल अर्पित नहीं करते हैं तो एक तांबे का लोटा ले आइए, उसमें पानी भर लीजिए। जो लाल मिर्च के दाने होते हैं, ग्यारह दाने गिन करके आपको उस पानी में डालना है। अब आपको रविवार के दिन छत पर जाना है, सूर्य देव जी को जल अर्पित करना है और जल अर्पित करते हुए सूर्य देव जी का बीज मंत्र बोलना है, ओम सूर्याय नमः। इस मंत्र को तब तक बोलते रहिए जब तक आप पानी गिरा रहे हैं जिसमें आपने लाल मिर्च के ग्यारह दाने डाले हैं। इतना अगर आप बोल देते हैं सूर्य भगवान जी को जल अर्पित करते हुए, तो मान के चलिए सूर्य देव जी आपसे प्रसन्न होंगे। और पाँच रविवार अगर आप ये क्रिया करते हैं, ये साधना करते हैं, तो सूर्य देव जी के आशीर्वाद के साथ आपको शनि महाराज जी का भी आशीर्वाद मिलेगा और जो आपने कर्ज लिया था उस कर्ज के मायाजाल से आप बाहर आ जाएँगे। दोस्तों, ये एक ऐसा उपाय है जो वास्तुशास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है और जिस व्यक्ति ने भी इस उपाय को किया है वो कर्ज के मायाजाल से बाहर आया है। लेकिन जो उपाय हमने आपको बताया है और जो सूर्य देव जी का बीज मंत्र बताया है, इस बीज मंत्र के साथ इस उपाय को कीजिएगा और निश्चित रूप से आपका कर्ज जो होगा वह समाप्त हो जाएगा। दूसरा उपाय है दोस्तों शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए। ये आपको भी बात पता है दोस्तों कि अगर कोई व्यक्ति विकास करने लगता है, किसी व्यक्ति के घर का बरकत होने लगती है, कोई व्यक्ति अगर खुशी से रह रहा है तो अड़ोसी पड़ोसी दोस्त यार इस चीज़ को सहन नहीं कर पाते हैं। वो यही चाहते हैं कि यह व्यक्ति जल्दी से जल्दी बर्बाद हो जाए और इसके लिए वो लोग बहुत आ, काम भी करते हैं, टोना टमक्कड़ करवा देते हैं, काली विद्या काला जादू भी करवा देते हैं, जिसके से आदमी जो होता है वो तनाव में आ जाता है, परेशान हो जाता है। अब मान लीजिए कोई शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है, चाहे व्यापार में चाहे आपके ऑफिस में, और आप उस शत्रु से बहुत टूट चुके हैं, बहुत परेशान हो चुके हैं, तो यह जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह उपाय सिर्फ आपको मंगलवार की रात को या शनिवार की रात को करना है और एक ही दिन करना है। और यह उपाय अगर आप कर लेते हैं, आपका शत्रु आपके सामने घुटने टेक देगा। आपको अगर यकीन नहीं है तो यह करके आप देख लीजिएगा जो आपको हम बताने जा रहे हैं। बहुत ध्यान दीजिएगा, मंगलवार की रात या शनिवार की रात आपको घर के से ऐसे दूर जाना है, किसी चौराहे पर जाना है जहाँ पर चार रास्ते जाते हों, आगे पीछे दाएं बाएं। उधर जाकर के किसी भी मिट्टी को देख लेना जहाँ पे मिट्टी हो और मिट्टी को खोदना आपको। मिट्टी को खोद करके अपने सर के ऊपर से पांच बार बाईं ओर से दाईं ओर पांच लाल मिर्च को घुमाना है। बहुत ध्यान रखिएगा दोस्तों, पांच बार पांच लाल मिर्च को बाईं ओर से दाईं ओर घुमाना है। जो आपने वहाँ पे गड्ढा किया है, मिट्टी खोद करके गड्ढा किया है, उसमें इसी लाल मिर्च को अपने शत्रु का नाम लेकर के दबा देना है। अब वहाँ से आपको घर की तरफ आना है और ध्यान रखना है, जब आप घर आ रहे हो आपको कोई भी पीछे बुलाए या कोई भी मिल जाए, आप ना बात करेंगे ना किसी पीछे की तरफ देखेंगे और सीधे घर आ जाएंगे। आपने ये जो क्रिया की है अपने शत्रु के खिलाफ, निश्चित रूप से आपका शत्रु आपकी तरफ कभी देखेगा भी नहीं, आपके सामने घुटने टेक देगा। यह एक ऐसा उपाय है दोस्तों जो कई लोग करते हैं, गांव कस्बों में आज भी यह उपाय किया जाता है और शत्रुओं से लोग मुक्ति भी पाते हैं। तो अगर आपका कोई शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है तो यह उपाय करके आप जरूर देखिए। तीसरा उपाय एक ऐसा उपाय है दोस्तों, अगर इसको आप कर लेते हैं तो मान के चलिए आपका बंद पड़ा व्यापार चल जाएगा। मान लीजिए आपका जो व्यापार पहले चल रहा था वो ठप पड़ गया, आपके जो घर की बरकत हो रही थी अब वो बरकत हो नहीं पा रही है, तो इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण सिर्फ यह है कि आपके व्यापार या आपके घर को लग गई है नज़र। एक बात ध्यान रखिएगा, हमारे तंत्र शास्त्र में एक बात कही गई है कि नज़र जो होती है वो हरे पेड़ को भी तुरंत सुखा देती है। तो अब आपको क्या करना होगा, देखिए अगर आपका व्यापार अब ठप पड़ चुका है, मान लीजिए जो आपका घर है उसकी बरकत होना बंद हो गई है, तो इसके लिए बहुत सरल सा उपाय बताया गया है।
लेकिन यह उपाय जो आप करेंगे, यह उपाय आपको शनिवार के दिन में करना है। यह रात्रि में नहीं, दिन की तरफ करना है। दिन में जब सूर्यास्त से पहले आपको यह उपाय कर लेना है। अपनी दुकान जाइए जहाँ पे आप व्यापार करते हैं और आपको एक लोटा लेना है तांबे का, उसमें पानी भरना है। पानी में ध्यान रखिएगा, एक दो बूंद गंगा जल डालनी ही पड़ेगी आपको। जो मिर्चा है, लाल वाला मिर्चा, इसके 11 दाने लेने, इसमें डालना है और अपने सर के ऊपर 11 बार घुमाना है। 11 बार घुमाने के बाद बाईं ओर से दाईं ओर घुमाइएगा, दाईं ओर से बाईं ओर मत घुमाइएगा। इसको घुमाने के बाद आपको घर, जो आपकी दुकान के सामने की रोड है, रोड के दूसरी तरफ इस पानी को बहा देना है। यह क्रिया आपकी लगातार तीन शनिवार चलेगी। यह दिन के वक्त आपको करना है और यह उपाय अगर आप कर लेते हैं तो जो आपकी दुकान की बरकत रुक गई थी, आपके व्यापार में आपको नुकसान हो रहा था, वह नुकसान बंद हो जाएगा, आपकी दुकान की भी बरकत होगी और मान लीजिए आपने घर पे ये उपाय किया तो आपके घर की भी बरकत होगी। यह एक ऐसा उपाय है दोस्तों जो आपके व्यापार को वापस से चला सकता है जो एकदम ठप पड़ गया था। चौथा उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, यह एक ऐसा उपाय है, अगर इसको आप कर लेते हैं तो मान के चलिए दोस्तों, आपके घर पर किसी को अगर ऐसा रोग लग गया था जो ठीक नहीं हो रहा था, जिसके लिए आप लाखों रुपए की दवाइयाँ भी करा चुके थे, वह ठीक हो जाएगा। और ये बहुत सरल सा उपाय है जिसको आपको हम बताने जा रहे हैं। मान लीजिए आपको ऐसी कोई बीमारी लग गई है, आपके घर पे किसी ऐसे व्यक्ति को बीमारी लग गई है जो ठीक ही नहीं हो रही है, बहुत रुपए लगा चुके हैं आप लोग, टूट चुके हैं रुपए लगा लगा कर, तो आपको यह करना है कि मंगलवार के दिन रात्रि के समय एक लाल पोटली लेनी है, जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसमें आपको पाँच लाल मिर्च, तीन काली मिर्च, दो इलायची, एक कपूर रख देना है। जिस व्यक्ति को भी रोग हो गया है, जिसका ठीक नहीं हो रहा रोग, उसके सर के नीचे दबा देना है रात्रि में। मंगलवार के दिन आपको ये करना है, बुधवार के दिन सुबह के वक्त आपको ले आकर के इसी लाल पोटली को किसी भी पीपल के पेड़ के आसपास फेंक देना है और घर पर वापस चले आना है। इतना अगर आप कर देते हैं तो मान के चलिए उस व्यक्ति के ऊपर कोई काला जादू, नज़र, तंत्र दोष ऐसा कुछ लगा हुआ था, वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, उस व्यक्ति के स्वास्थ्य में सुधार आप लोग को देखने को मिलेगा। अब तक जितने भी हमने आपको बताए बताए थे वो वास्तुशास्त्र से बताए थे। अब जो उपाय बताने आ रहे हैं वो लाल किताब से बताने आ रहे हैं। यह है धन प्राप्ति का उपाय और यह उपाय अगर कोई व्यक्ति कर ले तो निश्चित रूप से उसके जीवन में धन का आगमन बहुत तेज हो जाता है। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से उस व्यक्ति के जीवन में इतना धन आता है जिसकी उसने कल्पना ना की हो। पहले मान लीजिए आपके पास धन आ रहा था, फिर धन आते आते बंद हो गया था, तो इसका कारण क्या हो सकता है? माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो गई थी। तो देखिए दोस्तों, माता लक्ष्मी जी अगर रुष्ट हो जाती है तो वो बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाती हैं। तो उपाय बहुत आसान सा है जो हम आपको बताने आ रहे हैं, बस सही तरीके से आपको करना होगा। देखिए करना बस आपको ये है, पाँच शुक्रवार ये उपाय करना है। पाँच शुक्रवार का मतलब पाँच सप्ताह आप लोग तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक का मतलब नॉनवेज, शराब, मदिरा, गुटखा, पान मसाला, इन चीज़ों को मत कीजिएगा और मान के चलिए आपके जीवन काल में धन की वर्षा होगी। उपाय बहुत आसान सा है, देखिए करना क्या आपको। पहले शुक्रवार आपको एक लाल पोटली लेनी है, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इस लाल पोटली में माता लक्ष्मी जी के सामने आपको बैठना है। एक घी का दीपक पूर्व दिशा में जलाना है। लाल पोटली में ग्यारह लाल मिर्च डाल देनी है।
तीन काली मिर्च डाल देनी है, दो लौंग डाल देनी है और माता लक्ष्मी जी के सामने आपको बीज मंत्र बोलना है, ओम श्रीम श्रीय नमः। हम फिर से रिपीट करते रहें दोस्तों, ओम श्रीम श्रीय नमः। इस बीज मंत्र का एक हज़ार एक बार जाप करना है। इस लाल पोटली को माता लक्ष्मी जी के चरणों से छुआना है और अपने घर के तिजोरी में, अलमारी में जहाँ पैसा रखते हैं वहाँ रख देना है। दूसरे शुक्रवार को सिर्फ आपको फिर से पाँच लाल मिर्च लेकर आना है और वही उसी पोटली में माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र बोलने के बाद उसको डाल देना है। यही पाँच आप लोग शुक्रवार करेंगे। पाँच शुक्रवार के बाद इस पोटली में जितना भी सामान इकट्ठा हुआ है इसको अपने पास हमेशा रखिएगा, तिजोरी में, अलमारी में, या आप जहाँ भी व्यापार करते हैं, जहाँ से पैसे का लेन देन करते हैं। और निश्चित रूप से आपके जीवन काल में जो धन का आगमन बंद हो गया था वो बहुत तेज हो जाएगा। जो धन आना एकदम ही रुक गया था वो आना शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन काल में धन संबंधित आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। धन संबंधित जो भी आप निर्णय लेंगे उससे आपको फायदा होगा। दोस्तों, ये वीडियो जो आपके लिए बनाया गया था ये लाल मिर्च को लेकर के बनाया गया था, इसलिए आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है, पहले जाकर के वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी जी की।